बेट रूम में भूल कर भी ना करें ये काम बेट रूम में हमेशा एक ही गदा होना चाहिए एक कमरे में दो बेट और बेट पर दो गदे का होना भी पती-पत्नी के रिष्टों के लिए सही नहीं होता है बेट के नीचे जूते, चपपल और दूसरी गैर जरूरी चीजें रखने के आदर आपके बेटरूम में नेगेटिव एनरजी फैलाती है बेटशीट और तक्ये के कवर को दो से तीन जिनों पर बदलते रहें और हफते में एक दिन तक्ये को धूप जरूर लगां ऐसा करने से जीवन में भी परिवर्दन होता रहेगा जिसे जिन्दिगी में खुशिया बनी रहेंगी कमरे के कोने में बिस्तर लगाने से बचे क्योंकि यह सकारात्मक उर्चा को स्वतंत्र रूप से बहने से रोपता है अगर आपके बेडरूम के साथ बाथरूम भी अटाइच है तो इस बात का खास ध्यान रखें कि उसको गीला ना छोड़े और साब सपाई पर विशेज ध्यान रखें बाथरूम का गीला रहना कर्च की इस्तिति ला देता है बेडरूम में हिंसक पश्मों के तस्वीरें और मूर्तियां रखने से आपके और आपके जीवन साथी के बीच मन मुटाव और कला हो सकता है अपने बेड को कभी भी कमरे के मध्य में न रखें हमेशा कोशिश करें कि कमरे की किसी एक दिवार से लगा कर ही बेड को रखें बेड का सिरहना पूर्ग या दच्छिड की ओर होना चाहिए मास्टर बेडरूम में वास्तो के मुताबिक बेड प्लेस्मेंट बहुत जरूरी है क्योंकि ये परिवार वालों के स्वास्ते और नींद की गुडवत्ता को प्रभावित करता है बेडरूम में अपने पलंग के चारों पाएं पर तावे का तार लगाने से पती-पत्ने के बीच संबंध मजबूत रहेंगे और मन की नकारात्मक पर भी पलंग परात ही खतम हो जाती है बेड के नीचे ना रखें कुड़ा और बेकार समान बेड के नीचे भूल कर भी कुड़ा या कोई बेकार समान नहीं रखना चाहिए बेड के नीचे निरंकर उर्जा घूंती रहती है जिससे आपका शरीर संचालित होता रहता है और वेकार का समान रखने से नकारात्मक उर्जा भी आ जाती है जिससे आपके जीवन में उसका इसतर बढ़ जाता है बेटरूम में ये भी ध्यान रखें कि नमक वाले पानी से पोचा लगाएं ऐसा करने से नकारात्मक उर्जा चली जाती है और जीवन में सुख शांती बनी रहती है